हाय दोस्तों तो आज मैं आपको मिक्स वेज सब्ज़ी कैसे बनानी है वो दिखाने वाली हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मुझे लगने वाली है कैप्सिकम, गाजर और बीन्स। इन्हें मैंने फ्राई करके लिया हुआ है और ये है मटर जो मैं अभी बॉईल करके ले ले लूँगी। और ग्रेवी के लिए हमें चाहिए प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची दो से तीन, मगज, मेलन सीड भी बोलते हैं, काजू और अदरक लहसुन की पेस्ट। तो अभी मैंने ये कढ़ाई ली हुई है, इसमें थोड़ा एक मैंने टेबल स्पून इतना ऑयल डाला हुआ है। तो पहले हम ऑनियन फ्राई कर लेंगे। बस हमें थोड़ा सा कलर चेंज करने तक ही फ्राई करना है, हमें एकदम ऐसे भुनना नहीं है। तो आप अच्छे से ये वीडियो देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और बहुत ही टेस्टी बनने वाली ये सब्ज़ी है। तो मैंने अभी इसमें दो से तीन हरी मिर्ची डाल दी है, तो इसे भी मैं थोड़े से फ्राई कर लूँगी। तो अभी आप देख सकते हो प्याज का कलर चेंज हो चुका है। तो अभी मैं इसके अंदर मगज काजू डाल दूँगी और इन्हें भी अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। और अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है मैंने। तो अभी इसे अच्छे से सौते कर लेंगे हम लोग। तो अच्छे से हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसके बाद अभी मैं इसमें डालूँगी टमाटर। और टमाटर डालने के बाद हमें उसे भी अच्छे से सॉफ्ट करना है और अच्छे से भुनना है। तो ये अभी अच्छे से हमें मिक्स करते रहना है कि हमने ये टमाटर प्याज डाले वो लगना नहीं चाहिए, क्योंकि हमने ऑयल बहुत कम डाला हुआ है। तो अभी मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ। नमक से क्या होता है, जो टमाटर है वो जल्दी से पकने में हेल्प हो जाती है और वो जल्दी से गल भी जाते हैं। तो आप देख सकते हो मैं किस तरह से उसे मैश कर रही हूँ चम्मच से। अभी मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाला हुआ है, क्योंकि जो हमने प्याज टमाटर डाला है वो लगने नहीं चाहिए नीचे, इसलिए मैं थोड़ा सा अभी पानी डालकर उसे मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। तो अभी मैं इसके अंदर और फिर से पानी डालकर इसको अच्छे से ढक के मैं इसे अराउंड टेन मिनट के लिए छोड़ दूँगी, जिससे कि वो अच्छे से पक जाएगी हमारे टमाटर और प्याज और जो काजू बीजू डाला है हमने वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो अभी ये मैं इसके ऊपर ढक्कन रख रही हूँ। तो अभी मैं इसे ढककर दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी स्लो फ्लेम पे। तो अभी दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट के बाद अभी हम लोग चेक करेंगे तो आप देख सकते हो कि थोड़ा पानी है और थोड़े से सॉफ्ट भी हो चुका है टमाटर। तो फिर से मैं ढककर इसे रख रही हूँ पाँच मिनट के लिए। तो अभी पाँच मिनट के बाद देखिए पानी पूरा निकल गया है और जो काजू टमाटर है, प्याज है, वो भी सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से गल भी चुके हैं। तो अभी मैं इसे क्या करूँगी, ठंडा कर दूँगी ये मसाले को और फिर इसको मिक्सर में मैं पीस लूँगी। तो अभी मैंने इसे मिक्सर में निकाल लिया है प्यूरी को और अभी इसे मैं अच्छे से फाइन पेस्ट करूँगी। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से फाइन पेस्ट कर लिया मिक्सर में। तो अभी मैंने सेम कढ़ाई ली हुई है और वही सेम कढ़ाई में मैं अभी ऑयल और थोड़ा सा बटर डालने वाली हूँ। तो बटर डालने से क्या होगा कि हमारे जो सब्ज़ी है, मिक्स वेज सब्ज़ी, उसे अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने अराउंड वन टेबल स्पून इतना बटर डाल दिया है। तो अभी मैं इसमें खड़े मसाले डालने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालने वाली हूँ तेज़पत्ता और एक सिनेमन और तीन से चार काली मिर्च और दो हरी इलायची। तो इसे मैं अच्छे से थोड़ा सौते कर लूँगी, फ्राई कर लूँगी इसमें। तो इससे क्या होगा कि हमारी जो सब्ज़ी है उसमें अच्छा फ्रेगरेंस आएगा और थोड़ा सा जीरा डाल दिया है मैंने। तो ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अभी जो हमने प्यूरी बनाई थी टमाटर काजू की पेस्ट, वो अभी मैं इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छे से स्टर कर लूँगी। हमें ये अच्छे से फ्राई करना है, तेल छूटने तक अच्छे से इन्हें इस इन्हें भुनना है। तो आप जल्दबाजी मत कीजिएगा, स्लो फ्लेम पे ही हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। तो अभी इसमें आप देख सकते हो बबल्स आ रहे हैं। तो अभी ये अच्छे से तेल भी छूटने लग गया है साइड में। तो आप देख सकते हो अच्छे से तेल ऊपर आ चुका है। इसका मतलब अभी हमारा जो मसाला है वो अच्छे से भून चुका है। तो अभी मैं इसके अंदर क्या करूँगी, और सबसे पहले लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं, चिली पाउडर नहीं डाल रही हूँ, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली हुई है मैंने टेस्ट के हिसाब से। और धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। और जो मेरे पास एवरेस्ट का किचन किंग मसाला है वो मैं इसमें डाल रही हूँ। किचन किंग मसाले से हमारी जो वेज वेज जो सब्ज़ी है उसको अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने वो अराउंड हाफ़ टी स्पून इतना डाला हुआ है। और अभी इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स करना है और तेल छूटने तक इन्हें अच्छे से सारे मसालों को आपको भून के ले लेना है। तो आप देख सकते हो कलर भी कितना अच्छा आया हुआ है और मसाला ही आपको समझ में आ रहा है कि कितना अच्छा बना हो रहेगा। तो आप देख सकते हो कि अभी तेल छूटना स्टार्ट हुआ है। तो अभी जो मैंने मिक्सर में पेस्ट बना ली थी तो उसमें ही मैंने थोड़ा सा पानी डाला हुआ है और थोड़ा पानी डालकर अभी मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। और देख सकते हो आप कितना अच्छा कलर आया हुआ है। और जो बाकी का बचा हुआ पानी था वो भी डाल दिया है मैंने और थोड़ा सा और अच्छे से मैं इसे फ्राई कर लूँगी तेल छूटने तक। तो कंटिन्यूस आपको इसे हिलाते रहना है। तो अभी मैंने इसे ढक के रखा हुआ है, पाँच मिनट के लिए रखा हुआ है सिर्फ। पाँच मिनट हो चुके हैं, अभी हम लोग देख लेंगे। तो आप देख सकते हो कि कितना ऊपर से अच्छे से तेल आ, आ गया है। इसका मतलब हमारा जो मसाला है अच्छे से भून चुका है। तो आप देख सकते हो सच में बहुत टेम्पटिंग लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हम लोग अभी कभी खाएंगे ये सब्ज़ी होने के बाद। तो अभी मैं इसके अंदर जो हमने फ्राई की हुई सब्ज़ी थी सारी मैं इसमें डाल दे रही हूँ। और जो मैंने मटर थे वो बॉईल करके रखे थे, वो भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो अभी इसे अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ और आपको अच्छे से मिक्स ही करना है, पूरा मसाला सब्ज़ी में जाना चाहिए। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अभी मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है। अभी मैं इसके अंदर जो कस्तूरी मेथी है उसे थोड़ा सा हाथों में क्रश करके डाल रही हूँ, जिससे कि सब्ज़ी में अच्छा फ्लेवर आएगा। और ये आप खाओगे तो आप यकीन नहीं करोगे कि हमने ये घर पर बनाई हुई सब्ज़ी है। एक्यूरेट होटल जैसी इसकी टेस्ट आती है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी मैंने थोड़ा सा ही डाला हुआ है क्योंकि मुझे ज़्यादा सब्ज़ी ड्राई भी नहीं चाहिए और ज़्यादा पतली भी नहीं चाहिए। तो मीडियम कंसिस्टेंसी चाहिए तो मैंने इसलिए थोड़ा सा ही पानी डाला है और अच्छे से मिक्स कर लिया है इसे। अभी मैं इसे ढककर पाँच मिनट के लिए इसे स्लो फ्लेम पे रख दूँगी जिससे कि हमारे मसाले अच्छे से सब्जियों में लग जाएगा। और आप देख सकते हो अभी पाँच मिनट के बाद मैंने इसे खोल निकाला है ढक्कन। तो आप देख सकते हो तेल भी अच्छा छूटा हुआ है और सब्ज़ी भी अच्छे से पक गई है। तो अभी मैं इसके अंदर फ्रेश क्रीम डालने वाली हूँ, जिससे कि हमारे जो सब्ज़ी है उसे बहुत अच्छा सा रिचनेस आएगा। और मैंने अभी थोड़ा सा नमक डाला हुआ है टेस्ट के हिसाब से। तो इसे अच्छे से स्टर कर लिया है मैंने। तो अभी मैं इसके अंदर फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। तो फ्रेश क्रीम डालना ऑप्शनल है, बट मैं डाल देती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है सब्जियों में। एग्जैक्ट हमें होटल जैसा फीलिंग आता है खाने के बाद। तो आप देख सकते हो सच में बहुत और बहुत टेस्टी ये सब्ज़ी बनी हुई है। अब ऐसे हो रहा है कि कब हम लोग अभी ये खाने के लिए बैठने वाले हैं। तो ये सब्ज़ी रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हो कलर भी कितना खूबसूरत आया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो, तो प्लीज़ लाइक शेयर।